वो बात ताकत सिर्फ अनुराग की शरीर में थी जानता है अनुराग के शरीर में ऐसी ताकत क्यों थी? युग भग्शानर के सवाल का जवाब देते हुए कहता है क्योंकि पापा का जन में काम औरत की कोक से नहीं हुआ था कंटक्टोना करके जिस कोक को तयार किया गया था उससे हुआ था भग्शानर खोश होते हुए कहता है बिल्कुल सही कहा युग तो ने अब धीरे धीरे तेरे सब समझ आ रहा है कैसे ना आएगा आखिर तू भी मेरी तरह भग्शानर जो है और एक भग्शानर को दूसरे भग्शानर की सारी बाते समझ में आती है युग चुप खड़ा रहता है पलट कर कुछ नहीं कहता है भग्शानर फिर से बोल पड़ता है अनुराग के शरीर को पाने के लिए ही मुझे तेरे शरीर से निकलना पड़ा पर जब मैं तेरे शरीर से निकला तो यामिनी अपनी अलग चाले चलने लग गई उसने तुझे मजबूर किया खुद उसके शरीर को ढूडने के लिए तुझे वो रात याद है जिस रात तु अभी मन्यू के साथ घाट पर गया था यामिनी को बुलाने के लिए और वहाँ पर यामिनी की आत्मा आई थी युग हाँ में अपना सिर हिलाते हुवे कहता है हाँ याद है उसी रात तुने डायना पर हमला किया था ना ग्रेवियार्ट कोठी में भक्षानर हाँ में अपना सिर हिलाते हुवे कहता है हाँ यूग मैं उसी रात की बात कर रहा हूँ जब वो डायना पहली बार ग्रेवियार्ट कोठी में खुसी थी न तब ही मुझे पता चल गया था कि वो एक डायन है और उसे जरूर चित्रा नहीं भेजाओगा आखिर वो भी तो डायन थी पर मैंने कुछ नहीं किया चुपच हमला करना पड़ा मैंने सोचा था कि तुम सब के आने से पहले ही मैं उसका खेल खत्म कर दूँगा पर ऐसा हो नहीं पाया मैं उसे मार पाता उससे पहले ही तुम लोग वहां पर आ गए और उस कमीने अभी मन्यों ने एकास्त्र से मुझ पर वार कर दिया शरीर ना होने के क और फिर ग्रेवियार्ट कोठी से निकल जाने के बाद कैसे क्या हुआ तुखोद अच्छे से जानता है मैंने यामिनी को कैद कर लिया था और उसके बदले तुझे अनुराग का शरीर लाने के लिए कहा और जान बूच कर उसका पैन दिया क्योंकि वो पैन भी मेरे वश मे था उस रात मैंने ही अपनी शक्तियों के मदद से तुझसे वो कहानी लिखवाई थी जानता है मैंने तुझे अनुराग और चित्रा की वो कहानी क्यों बताई थी क्यों वो सारी बाते बताई थी जो नहीं बतानी चाहिए थी यूग हट-बड़ा हट के साथ पूछता है क् भक्षानर यूग के सवाल का जवाब देते हुए कहता है क्योंकि मैं तेरे दिल में चित्रा के लिए और ज़ादा नफरत भरना चाहता था यूग मैंने कहानी को इस तरह से तेरे सामने पेश किया कि तुझे चित्रा बुरी लगने लग जाए और अनुराग अच्छा यूग तु अनुराग का बेटा है एक लेखक का बेटा तो तुझे तो कहानी की एक सबसे जरूरी बात पताई होगी कि कहानी में कुछ बाते सच होती हैं और कुछ बाते जूटी और इस सच और जूट के बीट जो बात होती है न वही कहानी होती है मैंने भी ऐसी ही कहानी लिखी कुछ बाते तो सच बताई पर कुछ बाते जान बूच कर जूटी लिखी ताकि वक्त आने पर मैं उस चीज़ का फैदा उठा सकू तुझे अनुराग के मुह में इस तरह बांदू कि तू मेरी हर बात माने पर वो हो नहीं पाया क्योंकि वो चित्रा बीच में आ गई और उसने सारा खेल बिगार दिया उसने तुझे सारा सच बता दिया और फिर मुझे अपने असली रूप में आना पड़ा यूग अभी भी खामोशी के साथ खड़ा रहता है उसके कुछ समझ नहीं आ रहा था वो क्या बोले भक्षानर फिर खुद से बोल पड़ता है मैं तो खुद उस चित्रा को मारना चाहता था पर उस पागल चित्रा ने खुद अपने हाथों अपनी जान दे थी तू ही बता यूग उसके पूरवज ने खुद कामेश्वरी को अभिशाब दिया था और सद्यों से चले आ रहे हैं उस अभिशाब को उसने योही खत्म कर दिया वो खुद अपने पूरवज के खिलाफ गई और हमें अपने पूरवज के खिलाफ कभी नहीं जाना चाहिए क्योंकि जो अपने पूरवज के खिलाफ जाता है उसका अंत निश्चित है मुझे पूरा यकीन है कि तू अपने पूरवज के खिलाफ जोफ कभी नहीं जाएगा, उनकी सारी बात मानेगा, तुमानेगा न युग मेरी बात, आखिर मैं ही तो तेरा पूरवज हूँ युग, युग एक तक भखशानर को ही देखते रहता है, भखशानर बड़े धीरे-धीरे युग को मोहित करते हुए कहता है, युग तो भी हमा पर राज कर सके, पर अब मेरे पास वो शक्ती है जिससे ब्रह्मान पर राज किया जा सकता है, तो एक भक्षानर होने के नाते, तेरा भी यही फर्ज बनता है कि तु मेरा साथ दे, मेरे ही मकसद को अपना मकसद मान ले, योग अभी भी चुप खड़ा रहता है, पलट कर तो अकेला है, पर मेरे साथ आकर तुझे सब कुछ मिल जाएगा, हम दोनों साथ में रहकर इस पूरे प्रहमान पर राज करेंगे, योग भक्षानर को घूरते हुए कहता है, किसने कहा मैं इस दुनिया में अकेला हूँ, मेरे साथ मेरे दोस्त है, मेरा प्यार है, और दोस् अकेला है, पर देखना, जिस दिन तेरा असली रूप इनके सामने आएगा, ये तेरा साथ छोड़ देंगे, ये लोग तेरा साथ छोड़े, उससे पहले तू मेरे साथ आजा, मेरा हाथ थामले, उसी में तेरी भलाई है, युग ना में अपना सिर हिलाते हुए, बढ़बढाते हुए कहता है, नहीं, मैं तेरा हाथ कभी नहीं थामूंगा, कभी नही रूप दिखेगा। भक्षानर की ये बात कहते ही युग भक्षानर की आँखों में देखने लग जाता है। जब वो उसकी पीली-पीली आँखों में देखता है तो उसकी आँखों की पुतलियों में युग को वो द्रिश्य नजर आने लग जाते हैं जिसमें वो घाट पर और्टों के साथ संभोग करके उन्हें बड़ी बेरहमी से मार दिया करता था। भक्षानर अपनी बात को आगे जारी रखते हुए कहता है। पहचान अपने आपको युग, ये तू ही है, मैं नहीं हूँ। तुखो तुन और्टों के साथ संभोग किया करता था जब तेरे अंदर की हवस जाक जाये करती थी। भक्षानर की आँखों में अपना ये हाल देखकर युग को खुद अपने आप पर घिनाने लग जाती है। युग को वो द्रिश्य भी नजर आता है जिसमें वो शालीनी को मार रहा था ग्रेवियार्ट कोटी में। भक्षानर फिर कहता है। ये तेरा ही रूप है युग, मैंने तुझे शक्तियां भले ही दी थी पर वो निशान जो तेरी कलाई पर आए है वो मैंने नहीं दिये है। वो खुद अपने आप जाकरित हुए है क्योंकि तुद एक भक्षानर है। और यही एक भक्षानर होने की निशानी है। तु एक भक्षानर है युग भक्षानर। युग के कान में बार-बार भक्षानर होने की बात गुंचने लग जाती है और वो खुद से बड़-बड़ाने लग जाता है। मैं एक भक्षानर हूँ। जैसे ही भक्षानर ये बात सुनता है उसके चेहरे पर मुसकान आ जाती है, वो खुश होने लग जाता है, आखिर वो यही तो चाहता था, भक्षानर बड़ी उमीदों के साथ युग से कहता है, तुने सही कहा युग, तू एक भक्षानर है, और सब भक्षानर एक साथ आता है और अपना हाथ भक्षानर के हाथ के ऊपर रखते हुए कहता है मैं भक्षानर हूँ और मैं अपने पूरवच के साथ हूँ जैसे है यूग ये बात बोलता है उसकी कलाई पर वो पांचमा निशान भी नजर आने लग जाता है जिसमें ट्रेंगल के अंदर एक आँख बनी हुई थी वो निशान भी पिली रोशनी के साथ चमकने लग जाता है और यूग की आँखे भी पूरी भक्षानर की तरह दिखने लग जाती है यूग की आँखों और भक्षानर की आँखों में कोई अंतर ही नजर नहीं आ रहा था भक्षानर आख रोश भरे लहजे के साथ कहता है अब मुझे बता यूग कौन है तू युग भारी आवाज में कहता है मैं एक भक्षानर का वंशच हूँ और मैं भी एक भक्षानर हूँ भक्षानर आगे कहता है अब ये बता तेरा मकसद क्या है युग भक्षानर के सवाल का जवाब देते हुए कहता है मेरा मकसद समस्त ब्रम्हान पर राज करना है युग की बाते सुनकर भक्षानर कसकस कर हसना शुरू कर देता है और हसते हुए ही उसका शरीर धुए के रूप में बदलता है और वो युग की आँखों के सामने से गायब हो जाता है वो अलग जगह जहां पर बस कुछ वक्त के लिए युग और भक्षानर थे युग उस दुनिया में से बाहर आगया था और अब उसे उसके चारों तरफ बस धेर सारा धुआ नजर आ रहा था उस धुए के अलावा कुछ और नजर नहीं आ रहा था उसे ये भी ऐसास होने लगया था कि किसी ने उसकी कलाई को कसकर पकड़ कर रखा हुआ था पर युग इस चीज़ पर ध्यानी नहीं दे रहा था वो बस एक बात खुद से बार बार बढ़ बढ़ाय जा रहा था युग खुद से बढ़ बढ़ाते हुए कहता है मैं एक भकशानर हूँ यामिनी भी युग के पास ही खड़ी हुई थी पर उसे भी बस हर तरफ कालत हुआ ही नजर आ रहा था उसके सिवा कुछ और नजर नहीं आ रहा था यामिनी को भी इस चीज़ का भी भी ऐसास हो रहा था कि किसी ने उसका गला पकड़ कर रखा हुआ था और वो उसका गला दबारा था यामिनी का दम घुटने लग गया था उसके गले पर लाल लाल उंगलियों के निशान छपने लग गये थे यामिनी घबराते हुए खुद से कहती है ये सब हो क्या रहा है मुझे कुछ नजर क्यों नहीं आ रहा तारा युग बाबु कहां पर चले गए वो सब यहीं पर दो थे ये हर तरफ इतना धुआ क्यों चाया हुआ है यामिनी इस बारे में सोची रही थी कि तभी उसके आसपास फैला धुआ चटने लग जाता है वो कम होने लग जाता है और देखते ही देखते वहां पर से पूरा धुआ गायब हो जाता है यामिनी को युग तारा और अनुराग वापस से नजर आने लग जाते है वो देखती है कि अनुराग ने अभी भी एक हाथ से उसका गला पकड़ा हुआ था तो अपने दूसरा हाथ युग की कलाई पर रखा हुआ था और वो एक टक नजर से युग की तरफ ही देखे जा रहा था युग भी बस अनुराग की आँखों में देखे जा रहा था वो दोनों जैसे एक दूसरे की आँखों में देखते हुए ही एक दूसरे से बात कर रहे थे। तारव वही पर थी जो अभी भी रोय जा रहे थी पर उसकी आवाज नहीं निकल रहे थी। प्रशनी में चमकते हुए नजर आने लग जाता है। यामिनी घबराते हुए मन में सोचती है। ये क्या हो गया? ये नहीं होना चाहिए था अब तो युग बाबू? इतना कहकर यामिनी खुद चुप हो जाती है। वो खुद घबरा रही थी उस बात को बोलने में। अनुर अनुराग तीन बार इस मंत्र का जाब करता है और युग की आँखे बंद होने लग जाती है। अनुराग उसी वक्त युग की कलाई पर से अपना हाथ अटा लेता है। जैसे अनुराग अपना हाथ अटाता है, युग धडाम से जमीन पर गर जाता है और बेहोश हो जाता यूग को देखने के चक्कर में अनुराग के हाथ की पकरढ़ी हो जाती है और यामिनी गुस्से के साथ अनुराग से बोल पड़ती है क्या किया तुने मेरे यूग बाबू के साथ अनुराग हसते हुए भारी आवाज में यामिनी के सवाल का जवाब देते हुए कहता है मैंने तेरे युग बाबू को भी अपनी तरह बना दिया भक्षानर यामिनी नामे अपना सेर हिलाते हुए कहती है नहीं ये नहीं हो सकता अनुराग कहता है ये हो चुका है यामिनी वैसे मुझे युग को भक्षानर बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ी वो तो पहले से भक्षानर था मैंने तो बस उसे उसके अस्तित्तों का एहसास करवाया है जिसे वो भूल गया था यामिनी घबराते हुए बस नामे अपना सेर हिलाते रहती है वो इतनी ज़ादा घबरा चुकी थी कि कुछ बोल ही नहीं पा रही थी अनुराग खुद यामिनी से बोल पड़ता है मैं सोच रहा था कि भक्षानर बनने के बाद योग खुद तुझे मारेगा पर भक्षानर बनने के बाद योग तो बेहोश हो चुका है पर अब ये अधूरा काम मैं ही पूरा कर देता हूँ मैं तुझे मारूं या फिर योग मार तो एक भक्षानर ही रहा है न यामिनी डर के साथ कहती है नहीं ऐसा नहीं हो सकता नहीं हो सकता अनुराग अपनी बात पर अडिक रहते हुए कहता है ऐसा हो चुका है यामिनी सच्चाई को स्विकार कर और अपने अंत को भी